असलाम लेकुम, advanced class, how are you, hope you all are fine, आज आपका English का lecture number 3 है, अपनी English की notebook open कर लें सब बच्चे, जी, कर ली आपने notebook open, very good, सबसे पहले आप date mention करें, 0, 3, 0, 6, 20, 20, ठीक है, date mention कर ली, इसके बाद आप लिखें, C, A, class assignment, और D है आज हमारा, WED, N, E, S, D, A, Y, D, Wednesday, आज आपका English में topic है, singular, plural, adding डाल लेते हैं पहले हम, S-I-N-G-U-L-A-R Singular इसे से लाइं दूसरे ब्लॉक में हैडिंग डाले है P-L-U-R-A-L प्लॉरल ठीक है सिंगुलर प्लॉरल अच्छाएडवांस क्लास आपको पता है सिंगुलर प्लॉरल किसको कहते हैं सिंगुलर किसी भी एक चीज के लिए यूज होता है कोई भी एक चीज वो सिंगुलर कहलाती है और एक से ज्यादा दो या दो से ज्यादा जितनी भी चीज़ें होती है वो प्लॉरल में शामिल होती है सिंगुलर एक को कहते हैं और प्लॉरल एक से ज्यादा चीज़ों को कहते हैं ठीक है चले हम स्टार्ट करते हैं सिंगुलर प्लॉरल करना यहां पे आप डालेंगे वन, फर्स आपका सिंगूलर है, C-A-R-Car, C-A-R-Car, R means गाड़ी, यानि एक गाड़ी, इसका प्लूरल है, C-A-R-S, Cars, Car means एक गाड़ी, Cars, यानि एक से ज्यादा, बहुत सारी गाड़ीयां, दो या दो से ज्यादा गाड़ीयां, अब यहां पे डाले लिए नमबर तू, नमबर तू है, F, फर्स त्री लाइन में, F लिए एक गाड़ीयां, एक गाड़ीयां, एक से ज्यादा, दो या दो से ज्यादा पंखे, नमबर थ्री है, B, फर्स त्री लाइन में, B, A, double L, ball, B, A, double L, ball, ball means gain, इसका प्लूरल है, B, A, double L, S, balls, यानि एक से ज्यादा गें, नमबर फोर है, D, O, double L, doll, doll means गुडिया, इसका प्लूरल है, D, O, double L, S, dolls, यानि गुडियां है, बहुत चारी गुडियां है, ठीक है, नमबर फाइफ है, B, O, Y, boy, यानि लड़का, B, O, Y, S, boys, यानि लड़के, एक से ज्यादा लड़के, नमबर सिक्स है, आपके पास, G, I, R, L, girl, girl means लड़की, इसका फ्लूरल है, G, I, R, L, S, girls, यानि लड़कियां, ठीक है, एड़्वांस क्लास, अब ये पेज आपको सामने अपने स्क्रीन पर नज़र आ रहा है, आपने सेम इसी की तरह अपनी नोट बुक पे काम करना है, औ अच्छा सकान कीजेगा, ओके लाफिज,